अस्तामलेकुम आज किला यूसफ कीचन में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम बिंडगां को कैसे फ्रीज कर सकते हैं कि महीं आप बिंडगां बादार में से लेके आए उसी दिन पका लें तो फिर तो ठीक है वरना अगर हमने इने फ्रीज करना हो तो प्र जिस दिन पकाने के लिए निकालते हैं तो फ्राइ करें तो वह बहुत पानी शोड़ रटी है और आईल में भी वह बहुत फिर उसके छी पकाने वाले दो चमच मेने ओयल डाले रगी जरम होने तो इसमें गुंदिगा डालें इले हम हल्का सब आजेंगे ब्राउन अब यह देखें हल्की सी फ्राई हो चुकी है क्यूंकि मैं आम भी घर में बिल्गा बनाती हूं तो मैं बहुत ज्यादा प्राई ही करती बस हल्की सी फ्राई करती हूं अब यह मैं निकाल दूंगे प्लेड में इस तरह फ्राई करने के बाद थंडी होने पर फिर आप इसे किसी एस टाइक जाग में डालें और फ्रीज कर दें तो जिसरत दिया आपने पकानी नों आप निकालें और पकाएं और बहुत जल्द यह बंगे जाएंगी और यह वो पानी भी नहीं छोड़ेंगी उमीद है कि आपको मेरा यह तरीका पिसांद आया होगा गाउं में याद रिखेगा मिलते हैं इंचाड़ा बहुत जल्द एक नई और अच्छी वीडियो में अल्ला हाफिज